मित्रों जय माता दी। आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. Dharma Shiksha में हर रोज की तरह एक बार फिर से मैं हाजिर हूं आज का संपूर्ण राशिफल लेकर। ये संपूर्ण राशिफल है बुधवार यानी कि 9September2020 का। अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संवत 2077 आश्विन मास कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि। सप्तमी तिथि आज रात के नौ बजकर छियालीस मिनट तक रहने वाला है। उसके बाद अष्टमी तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र आज रहने वाला है कृतिका। कृतिका नक्षत्र आज सुबह के आठ बजकर उनचास मिनट तक रहने वाला है। उसके बाद रोहिणी नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। व्रत और त्योहार में आज है महालक्ष्मी व्रत, साथ ही जीवित पुत्रिका व्रत का नहाए खाए भी आज है। अगर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार से जानना है तो डिस्क्रिप्शन में आज के पंचांग का लिंक दिया हुआ है, वहां जाकर आप आज का पंचांग विस्तार पूर्वक जान सकते हैं, एक एक मुहूर्तों के बारे में जान सकते हैं। आज के संपूर्ण राशिफल के वीडियो में हम जानने वाले हैं कुल 12 राशियों का आज का राशिफल। साथ ही हम जानेंगे आज का शुभ समय, अशुभ समय, दिशाशूल, शुभ खाद्य, राशि अनुसार क्या खाद्य पदार्थ आपके लिए शुभ रहेगा, राशि अनुसार कौन सा रंग आपके लिए शुभ रहेगा और राशि अनुसार कौन सा अंक आपके लिए शुभ रहेगा, यानी कि आपके लिए आज का लकी नंबर क्या रहने वाला है। इन्हीं सभी चीज़ों की संपूर्ण और सटीक जानकारी आपको मैं इस वीडियो में देने वाला हूं, तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए, संपूर्ण राशिफल का लाभ उठाइए। वीडियो पसंद आता है आपको तो वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही अपनी प्रतिक्रिया में यानी कि कमेंट बॉक्स में जय माता दी तो जरूर लिखें। मित्रों आज के 12 राशि का राशिफल आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले आइए एक नजर डाल लेते हैं आज के ग्रहों की स्थिति पर। आज मंगल मेष राशि में, चंद्रमा वृष राशि में, राहु मिथुन राशि में, शुक्र कर्क राशि में, सूर्य सिंह राशि में, बुध कन्या राशि में, आज गुरु केतु के साथ आज धनु राशि में, शनि आज मकर राशि में विराजित है। तो इन्हीं सभी ग्रहों का मिजाज लाल आज के राशिफल में हम जानने वाले हैं। तो आइए बात करेंगे पहली राशि मेष राशि की। मेष राशि में चंद्रमा आज 12वें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप अगर आप अपना दिन आज खुशनुमा बनाना चाहते हैं तो मानसिक तनाव और झंझटों से, किसी प्रकार की चिंता से आपको आज बच के रहना चाहिए। कुछ दिनों से आपका व्यक्तिगत जीवन ही आपके ध्यान का केंद्र रहा है, लेकिन आज आप सामाजिक कार्यों पर ज़्यादा ध्यान दे सकते हैं और जरूरतमंद व्यक्ति की मदद करने की कोशिश भी कर सकते हैं। जहाँ तक मैं देख पा रहा हूँ आज आपके बिगड़े हुए काम भी बनेंगे। आर्थिक योजनाओं के कारण आपकी कई परेशानियां भी कम होंगी। परिवार में भी शांति और आनंद का माहौल बन सकता है। व्यापार और धन की बात करें तो नौकरी या व्यवसाय जो भी काम आप करते हैं उसमें आपके सहयोगियों का सहयोग प्राप्त होगा, जिससे कार्यस्थल पर माहौल अच्छा बना रहेगा। आज कई स्रोतों से धन लाभ के योग भी बन रहे हैं आपके लिए। बात करेंगे विद्यार्थी की। विद्यार्थियों को आज कड़ी मेहनत करने की आवश्यकता है। जो आज तक मेहनत करेंगे उन्हें सफलता की प्राप्ति भी जरूर होगी। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य की दृष्टि से आज का दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। प्रेम संबंध की बात करें तो आज आपको अपने जीवन साथी के गुस्से का सामना करना पड़ सकता है। विवाह योग्य जातकों के लिए आज का दिन उपयुक्त रहने वाला है। आज के दिन अगर दूध या दूध से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा।
आपके लिए आज का शुभ रंग गोल्डन कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर आठ रहने वाला है। बात करेंगे वृष राशि की। वृष राशि में चंद्रमा आज प्रथम स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज के दिन आपको कहीं से शुभ समाचार की प्राप्ति हो सकती है। दोस्तों और प्रियजनों के साथ आपका दिन आज काफी बेहतर बीतेगा। किसी से कुछ उपहार की प्राप्ति भी आपको हो सकती है, लेकिन सचेत रहें, आज न सिर्फ अजनबियों से बल्कि दोस्तों से भी सावधान रहने की आपको जरूरत है। कहीं घूमने की योजना भी बन सकती है तथा स्वादिष्ट भोजन करने का अवसर भी आपको प्राप्त हो सकता है। आज के दिन आपके लिए कई तरह से फायदेमंद साबित हो सकते हैं, क्योंकि ऐसा लगता है कि कई चीज़ें आपके पक्ष में भी जाएंगी और आपको हर काम में सफलता मिलने की संभावना बन रही है। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो जो तक नौकरी करते हैं वे अपना कार्य अच्छे तरीके से करें, क्योंकि आज आपके बॉस की नज़र आप पर ही है, इसीलिए उनके निगाहों में अच्छे बने रहने का प्रयास जरूर करें। अपना काम ईमानदारी से करें। वैसे भी अपना काम ईमानदारी से ही करना चाहिए। जो आज तक व्यापार करते हैं या जिन्हें निवेश करना है वे आज अच्छे से सोच समझ कर ही निवेश करें, तभी आपको आर्थिक लाभ हो पाएगा। बात करेंगे विद्यार्थी की। विद्यार्थियों के लिए आज के दिन अच्छा रहेगा। आज विद्यार्थियों के साथ कुछ मन भटकने जैसे संयोग हो सकते हैं। कुछ जातकों के सोशल मीडिया और मोबाइल फोन में ज़्यादा समय बर्बाद हो सकते हैं। जो विद्यार्थी मेहनत करेंगे उन्हें सफलता की प्राप्ति भी होगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आज के दिन आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा रहेगा। प्रेम संबंध की बात करें तो आज के दिन अपने जीवन साथी को भावनात्मक तौर पर ब्लैकमेल करने से बचें, इससे रिश्ते आपके खराब हो सकते हैं। आपके और आपके जीवन साथी के बीच कोई अजनबी आज नोकझोंक का कारण बन सकता है। आज के दिन ब्राउन राइस यानी कि पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग खाकी कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर छह रहने वाला है। बात करेंगे मिथुन राशि की। मिथुन राशि में चंद्रमा आज दूसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आप कोर्ट कचहरी के मामले से जितना दूर रहेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा। मन में किसी प्रकार की बेचैनी और चिंताएं रह सकती है। वाणी और व्यवहार में संयम रखना आवश्यक है। आज आप किसी बात को लेकर भावुक हो सकते हैं। आज के इन खर्चों पर भी अपने नियंत्रण रखें। आज आपके खर्च भी बढ़ सकते हैं। कुछ जातकों को आज लंबा सफर तय करना पड़ सकता है, जो काफी भागदौड़ भरा भी रहेगा, लेकिन साथ ही आपके यह यात्रा आपके लिए फायदेमंद भी साबित हो सकते हैं। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो नौकरी और व्यापार से जुड़े जातक अपने ऑफिस या व्यापार से संबंधित लोगों से मिलजुल कर रहे हैं, समझ और धैर्य से काम लें। साथ ही कार्यस्थल पर सावधानी बरतें। आज के इन जल्दबाजी में निवेश तो बिल्कुल भी ना करें। अगर आपको कहीं निवेश करना है तो सोच समझ कर ही निवेश करें। अनुभवी लोगों की सलाह से ही करें, वरना आपको नुकसान हो सकता है। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन सामान्य रहने वाला है। आज के दिन सोशल मीडिया में ज़्यादा समय बर्बाद ना करें, अपने पढ़ाई पर ही ध्यान लगावें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज के दिन आपके स्वास्थ्य में थोड़ा उतार चढ़ाव आ सकता है। स्वास्थ्य थोड़ा खराब रह सकता है। अपने स्वास्थ्य का ध्यान भी जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो आज के दिन आपके वैवाहिक जीवन के लिए अच्छा रहने वाला है। जीवन साथी से सामंजस्य आपका बना रहेगा। आज के दिन बादाम अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग हरा रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर तीन रहने वाला है। बात करेंगे कर्क राशि की। कर्क राशि में चंद्रमा आज तीसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज के दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आज आपको मान सम्मान मिलेगा, साथ ही आपको यश, कीर्ति और लाभ की प्राप्ति भी होगी। बुजुर्गों और मित्रों के साथ आपका दिन आनंद में बीतेगा। साथ ही पत्नी और बच्चों के साथ भी आपका समय अच्छा बीतेगा। किसी प्रिय व्यक्ति से मुलाकात होने की संभावना बन रही है। कार्यस्थल पर परिश्रम के अनुरूप लाभ की प्राप्ति आपको होगी। कीमती वस्तुओं को संभाल कर रखें, क्योंकि आज उनके खोने का भय भी बना रह सकता है। आज आपके लिए नया काम करने के लिए भी अच्छा दिन है। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो व्यापार और धन की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आज रोजगार के लिए किया गया प्रयास आपका सफल रहेगा। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। मेहनत करें, सफलता आपको मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए अच्छा नहीं कहा जा सकता है। बुजुर्ग जातकों को खास करके परेशानी हो सकती है, उन्हें पुरानी बीमारियों से कष्ट हो सकता है। मौसमी बीमारियां और महामारी से कुछ जातक परेशान हो सकते हैं। प्रेम संबंध की बात करें तो आज पति पत्नी के बीच प्रेम संबंध अच्छा बना रहेगा, संबंधों में मधुरता भी रहेगी। अपने जीवन साथी के साथ समय बिताएं, ये आपके प्रेम संबंध के लिए अच्छा रहेगा। आज के दिन अंकुरित अनाज खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाइट ग्रीन कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर सात रहने वाला है। बात करेंगे सिंह राशि की। सिंह राशि में चंद्रमा आज चौथे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपके घर तथा कार्यस्थल में बेहतर वातावरण रहने से आपको काफी प्रसन्नता होगी। मित्रों और परिवार के सदस्यों के साथ मौज मस्ती भरी यात्रा आपको सुकून दे सकती है। आपके किसी प्रिय व्यक्ति के साथ कुछ मतभेद उभर कर आज सामने आ सकते हैं। साथ ही लोग आपको समझ नहीं पाएंगे। आज आप किसी बात का सीधा जवाब अगर नहीं देंगे तो आपके सहयोगी आपसे नाराज भी हो सकते हैं। नौकरी करने वाले जातक के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। उच्च पदाधिकारी आपके कार्य की सराहना कर सकते हैं। सरकारी कार्यों से आज आपको सफलता मिलेगी। अपनों से मनमुटाव होने की संभावना भी बन रही है, तो उनसे अच्छे संबंध बना के रखने का प्रयास जरूर करें। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज रोजगार प्राप्ति के प्रयास आपके सफल रहने वाले हैं। नौकरी करने वाले जातकों के लिए आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। व्यापारी वर्ग आज थोड़े संभल कर रहे हैं। बात करेंगे विद्यार्थी की, चंद्रमा के चौथे भाव में होने के कारण आज आपका मन अपेक्षाकृत ज़्यादा चंचल रह सकता है। पढ़ाई से आपका मन भटकेगा, फिर भी अपने पढ़ाई पर ध्यान लगावें। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। प्रेम संबंध की बात करें तो आज के दिन अपने प्रेम संबंधों में आपकी थोड़ी खटास उत्पन्न हो सकती है। जीवन साथी के साथ कुछ मतभेद उभर कर सामने आज आ सकते हैं, तो मतभेदों से बचें। आपको अपने प्रेम संबंधों के प्रति आज सचेत रहना चाहिए। हो सकता है आपका जीवन साथी आज आपको पर्याप्त समय न दे पाए, तो उन्हें समझने का प्रयास जरूर करें। आज के दिन जौ या जौ से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सुनहरा रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर चार रहने वाला है। बात करें कन्या राशि की, कन्या राशि में चंद्रमा आज पांचवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको अपने जिम्मेदारियों को समझने की आवश्यकता है। अपने जिम्मेदारी का निर्वाह आप अच्छे ढंग से करने का प्रयास करें। आज आपका मन प्रसन्न रहेगा, लेकिन आलस्य की अधिकता से कार्यों में थोड़ा विलंब भी हो सकता है। लेकिन इसके बावजूद भी आज के दिन आपके लिए बहुत ही सक्रिय और लोगों से मेलजोल भरा भी रहेगा। आज अपने उत्साह में कमी तो बिल्कुल भी ना आने दें। उत्साह में कमी के कारण आज आपके कार्य प्रभावित हो सकते हैं। इसका प्रभाव आपके व्यावसायिक क्षेत्र में भी आपको देखने को मिलेगा। ज़्यादा लाभ के लिए आपको अपने कार्य प्रणाली में सुधार करने की आवश्यकता है। कुछ राजकीय सहयोग मिलने की संभावना बन रही है। संतान के साथ मतभेद हो सकते हैं। आज कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय सोच समझ कर ही लें। किसी आध्यात्मिक गुरु या ज्ञानी पुरुष की सलाह से ही लें। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज अगर कोई नई व्यापारिक योजना बनाएंगे तो आने वाले समय में आपको उससे लाभ मिलेगा। आपके व्यापारिक प्रतिद्वंदी आज शांत भी रहेंगे। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। मेहनत करें, सफलता आपको जरूर मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आप थकान और आलस्य का अनुभव करेंगे। व्यस्त दिनचर्या के बावजूद आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। प्रेम संबंध की बात करें तो विवाहित जातकों को गृह सुख मिलेगा। आज आपको अपने जीवन साथी के से प्रेम और सम्मान की प्राप्ति होगी। आज के अंदर दही अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग भूरा रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर छह रहने वाला है। बात करें तुला राशि की, तुला राशि में चंद्रमा आज छठे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपके उदार स्वभाव का गलत फायदा उठाया जा सकता है आपके दुश्मनों द्वारा, तो सचेत रहें। आज आप काफी व्यग्र और चिंतित भी रहेंगे। आज आपके खर्च बढ़ सकते हैं, तो फिजूल खर्चों पर नियंत्रण जरूर रखें। मीठी वाणी बोलें, वाणी में संयम भी रखना आवश्यक है, वरना आज किसी से आपके लड़ाई झगड़े भी हो सकते हैं। अपने सहकर्मी और अधीनस्थ कर्मचारियों की सलाह आपके लिए लाभदायक सिद्ध हो सकती है। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज आप कहीं भी निवेश करते हैं तो उसके बारे में पहले गहराई से जानने की कोशिश करें। कोई भी कदम उठाने से पहले विशेषज्ञ की सलाह जरूर लें, तभी कहीं निवेश करें। बात करेंगे विद्यार्थी की, विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। आज के दिन सोशल मीडिया में ज़्यादा समय बर्बाद ना करें, अपने पढ़ाई पर ही ध्यान लगावें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज अपने स्वास्थ्य के प्रति सावधान रहने की आपको जरूरत है। कफ और पेट संबंधी बीमारियां आपको परेशान कर सकती है। बात करें प्रेम संबंध की, तो प्रेम संबंधों की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। जीवन साथी से सामंजस्य आपका बना रहेगा। आज के अंदर साबुत अनाज अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करते हैं तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाइट ग्रीन कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर आठ रहने वाला है। बात करेंगे वृश्चिक राशि की, वृश्चिक राशि में चंद्रमा आज सातवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज के दिन अपने मान सम्मान में आपकी वृद्धि होगी। आज आपका समय मनोरंजन में भी बीतेगा। स्वादिष्ट भोजन प्राप्त होगा। दोस्तों और परिजनों के साथ कहीं घूमने या समय बिताने का मौका आपको मिल सकता है। आज आप जहां भी जाएंगे लोगों के बीच आप सबके ध्यान का केंद्र बने रहेंगे। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज के दिन आपके लिए कारोबार में विस्तार करने के, धन संग्रह करने के योग बन रहे हैं। प्रबल धन लाभ के भी योग बन रहे हैं। आपके व्यापार में वृद्धि होगी। कार्य क्षेत्र में भी आपके कामकाज की सराहना होगी। जल्दबाजी में फैसले ना करें, इससे आपको जीवन में आगे पछताना कुछ पड़ सकता है। बात करेंगे विद्यार्थी की, विद्यार्थियों के लिए आज का दिन मध्यम रहने वाला है। फोन और सोशल मीडिया में अपना समय बर्बाद ना करें, मेहनत करें, सफलता आपको मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा।
अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य का भी आपको ध्यान रखना चाहिए। प्रेम संबंध की बात करें तो आज का दिन अपने प्रेम प्रसंगों के लिए आपके अनुकूल रहेगा। आज आप अपने जीवन साथी को यह जरूर बताएं कि वे आपके लिए कितने कीमती हैं, इससे आपके प्रेम संबंध सुदृढ़ होंगे। आज के दिन अगर ब्राउन राइस यानी कि पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग महरून रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर दो रहने वाला है। बात करेंगे धनु राशि की। धनु राशि में चंद्रमा आज आठवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज बेकार के सोच में आपका समय और ऊर्जा दोनों बर्बाद हो सकता है, तो इसका ध्यान रखें। बल्कि अगर सही दिशा में समय लगाएंगे तो फायदा आपको कहीं ना कहीं मिलेगा। भागीदारी वाले व्यवसायों में निवेश करने से आज बचें। आज किसी प्रकार का जोखिम ना लें, जोखिम लेने से भी आपको बचना चाहिए। आज आपके लिए सफलता प्राप्त करने के दिन है। कुछ जातकों के लिए आज की गई यात्रा और निवेश सफल रहेंगे। आपके द्वारा किए गए कार्य से आपको यश और कीर्ति की प्राप्ति होगी। परिवार में सौहार्दपूर्ण वातावरण बना रहेगा। नौकरी और काम धंधे की जगह सहयोगियों का सहयोग आपको मिलेगा और खर्च भी आपका बढ़ेगा। आज लोग आपकी वह प्रशंसा करेंगे जिसे आप लंबे समय से सुनना चाह रहे थे। व्यापार और धन की बात करें तो आज आपका ना चाहते हुए भी किसी फालतू के खर्च में समय बर्बाद हो सकता है, तो अपने खर्च पर नियंत्रण रखें, ये आपके व्यापार को भी प्रभावित कर सकते हैं। विद्यार्थी की बात करें तो आज आपका मन चंचल रहेगा। आज आपका मन पढ़ाई में भी कम लगेगा। स्वास्थ्य की बात करें तो मामूली चोट और वाद विवाद से हानि होने की संभावना बन रही है। आज आपके स्वास्थ्य में थोड़े उतार चढ़ाव भी आ सकते हैं। प्रेम संबंध की बात करें प्रेम संबंधों में थोड़े उतार चढ़ाव आ सकते हैं। जीवन साथी से हल्की नोकझोंक की संभावना भी बन रही है। आज के दिन आप दूध से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग फिरोजी रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर बारह रहने वाला है। बात करें मकर राशि की। मकर राशि में चंद्रमा आज नौवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपके काम की अधिकता रहेगी। आज ज्यादा झूठ बोलने से बचें, इससे आपके काम को नुकसान हो सकता है। आज के दिन किया गया निवेश आपके लिए शुभ रहेगा, फिर भी निवेश सोच समझ कर ही करें। आज आपके स्वभाव में भावुकता और कामुकता की अधिकता रहेगी। आज आपके मन में किसी प्रकार का भय भी बना रहेगा। मानसिक संतुलन बना के रखें। काम और घर वालों का दबाव आज आपको थोड़ा गुस्सैल भी बना सकता है। आज के दिन यात्रा और मनोरंजन लोगों से मिलना जुलना भी बना रहेगा। व्यापार और धन की बात करें अगर तो व्यापार में निवेश करने के योग बन रहे हैं। अगर अच्छी योजना बनाएंगे तो आज आपके व्यापारिक प्रतिद्वंदी आपके सामने निर्बल साबित हो सकते हैं। बात करें विद्यार्थी की। विद्यार्थियों के लिए आज के दिन उत्तम रहने वाला है। विद्यार्थी अध्ययन में अच्छा प्रदर्शन कर सकेंगे तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको पेट संबंधी दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। आज आपके माता का स्वास्थ्य भी बिगड़ सकता है, तो अपने माता के स्वास्थ्य पर ध्यान देने की आपको आवश्यकता है। प्रेम संबंध की बात करें, जीवन साथी से अच्छे संबंध बनाने की कोशिश करें। उनके साथ आने वाले दिनों की योजनाएं शेयर भी करें, इससे आपके संबंध अच्छे बने रहेंगे। आज के दिन अदरक अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग ग्रे कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर सात रहने वाला है। बात करेंगे कुंभ राशि की। कुंभ राशि में चंद्रमा आज दसवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज के दिन आपका मन उमंग से भरा रहेगा, लेकिन आप थोड़े भावुक भी आज हो सकते हैं। किसी की बातें आपको ठेस पहुंचा सकती है, तो ज़्यादा भावनाओं में ना बहें, वरना आपके स्वाभिमान को भी इससे ठेस पहुंच सकता है। कुछ जातकों के पैसे दूसरों पर खर्च हो सकते हैं, जिससे घरेलू जीवन में कुछ तनाव का सामना आपको करना पड़ सकता है। आपके जो भी प्रियजन हैं वे आपके भरोसे और वादे की जरूरत को आज महसूस करेंगे। बात करें व्यापार और धन की, तो व्यापार धन की अगर बात करें, जो तक नौकरी करते हैं उन्हें आज ऑफिस में अच्छा माहौल मिलेगा, कामकाज के स्तर में सुधार भी होगा। व्यापार से संबंधित आपको कहीं यात्रा पे जाना पड़ सकता है और ये आपके लिए लाभदायक भी रहेगा, तो यात्रा के मौके को हाथ से ना जाने दें, इस मौके का फायदा जरूर उठावें। आपके व्यापार के लिए अच्छे संयोग भी बन रहे हैं आज। बात करें विद्यार्थी की, विद्यार्थियों के लिए आज का समय मध्यम रहने वाला है। मेहनत करें, सफलता आपको मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो भोजन और नींद में अनियमितता रहेगी, जिससे स्वास्थ्य आपका थोड़ा डगमगा सकता है आज। अगर इससे बचकर रहेंगे तो आपका स्वास्थ्य भी ठीक रहेगा। बात करें प्रेम संबंध की, तो प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। आपका प्यार, आपका जीवन साथी आपको कोई खूबसूरत सा उपहार आज दे सकता है। आज के दिन अगर दही अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग हरा रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर चार रहने वाला है। बात करें मीन राशि की, मीन राशि में चंद्रमा आज ग्यारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज के दिन आपकी कुछ चिंताएं कम होंगी। आपकी कल्पना शक्ति और सृजन शक्ति उभर कर आज सामने आ सकती है। ऐसे में जो तक साहित्य, लेखन या कला के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं उनको सफलता मिल सकती है। आज कहीं यात्रा पे आप जा सकते हैं। अगर कोई पारिवारिक उलझन है तो उसे सुलझाने का यह एक अच्छा समय है। आज के दिन आप अपने पारिवारिक रिश्ते नाते के उलझनों को सुलझाने में कामयाब रहेंगे, लेकिन कुछ भी बोलने से पहले सोच समझ कर ही बोलें। किसी प्रेमी जोड़ों को मिलवाने में भी आप मदद कर सकते हैं। आज बात करेंगे व्यापार और धन की, तो वित्तीय मामलों पर ध्यान देने की आवश्यकता है। आज के दिन किए गए निवेश काफी फायदेमंद भी साबित हो सकते हैं आपके लिए, लेकिन निवेश सोच समझ कर ही करें। आपको अपने भागीदारों यानी कि पार्टनर के विरोध का सामना भी करना पड़ सकता है। बात करें विद्यार्थी की, साहित्य, लेखन और कला के क्षेत्र से जुड़े हुए विद्यार्थियों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। सफलता मिलने की संभावना भी बन रही है। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके ठीक ठाक रहेगा, लेकिन आज आपको संतान की तरफ से थोड़ी चिंता रह सकती है, तो अपने संतान का ध्यान रखें। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। आज आपको महसूस हो सकता है कि जीवन साथी के जीवन में आपकी कितनी जरूरत है। आज के दिन अगर नींबू अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग केसरिया रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर तीन रहने वाला है। तो मित्रों ये था आज के बारह राशि का राशिफल। अब जान लेते हैं आज का शुभ समय। आज का शुभ समय यानी कि गुलिक काल रहने वाला है दिन के दस बजकर चौवालीस मिनट से लेकर बारह बजकर अट्ठारह मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आप आरंभ करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। आज का अशुभ समय यानी कि राहु काल रहने वाला है दिन के बारह बजकर अठारह मिनट से लेकर एक बजकर इक्यावन मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य भूल कर भी आरंभ न करें, यहाँ पे आपको हानि हो सकती है। दिशाशूल आज उत्तर दिशा में रहने वाला है। उत्तर दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा वर्जित है। आज शुभ खाद्य आज का धनिया रहेगा। धनिया का एक दो दाना खाकर भी यात्रा आरंभ करेंगे तो आपके कार्य आज बनेंगे।
तो मित्रों ये था आज का संपूर्ण राशिफल। कल के संपूर्ण राशिफल के लिए जुड़े हैं Dharma Shiksha के साथ और देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।